तो करन कुंदरा और तेजस्वी के बीच में एक बार फिर से दोस्ती हुई है जी हाँ क्योंकि टास्क के दोरा इन दोनों में काफी मन मुटाब आ गया था और आज वो फाइनली मन मुटाब खतम हो चुका है जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि बिग बॉस पंदरे में इन दिनों जो कि इस समय तेजस्वी और करन कुंदरा पर पूरी जो कि महफिल्टी हुई है क्योंकि इनकी दोस्ती काफी नामी थी लेकिन इन दोनों में मन मुटाब आ जाने के कारण कुछ ऐसे एक्टिविटी हुई है जिसको कुछ फैन्स को बहुत ज़्यादा बुरा लगा है वहीं पर तेजस्वी प्रकास ने अपनी तरफ से पूरा एफट डाला है और फाइनली करन को मना ही लिया है करन कुंदरा को मनाने के बाद में अब कुछ घरवाले जो कि इन दोनों को टार्गेट करते नचरा रहे हैं कुछ घरवालों को कहना यह है कि इनकी जो आपस की लड़ाई थी वो खाली दिखावात ही यहां तक कि राकी राकी नवी बताया था राकी सावंद नवी कि इनकी लड़ाई खाली एक दिखावट है और राकी सावंद के अगर बात की जाएं तो सबसे बड़ी बेवान करने वाली एक्टरस में नाम तो यह भी है कि इन दोनों एक बाद फिर से फाइट की अगर बात की जाएं तो सबसे ज़्यादा मज़े लिए हैं इन दोनों के बीच में राखी सामंत ने क्योंकि राखी सामंत की वज़े से ही इनकी दोस्ती में बहुत गहरी दरार आई है और दरार भी इस समय सबसे गहरी आ चुकी है दोस्तों आप को बता देना चाहता हूं कि राखी सामंत ने डेवली न भटाचारिया और रस्मी देशाई की दोस्ती में भी बहुत तखड़ी दरार अवाई है जो कि आज के समय में सबसे बड़ी दुस्मन भी बन चुकी है अलगी तेजस्पे और करन कुंद्रा के बीच में अब सब कु सूरत भी देखने को तयार नहीं है यह सिरिब किया है राखी सांतने क्योंकि राखी सामंत ने इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा करवार पैदा कर दी है जिसके कारण यह दोना एक दूसरे से आज के समय में काफी नफरत भी करने लगी है साथ ही दोस्तों आप अब बागी है और दा अतार सलमान खान बोल रहे थे कि समल के कहलो समल के कहलो लेकिन बिक बोस के हर आध मत रद कराने की हर घरवालों नहीं है और अब घरवाले के लिए सल्मान खान लड़ते भूए नजर आ 느खने दौ्दाई दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए चेनल को स पूस्क्राइब कीजिए एंड कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर वर्णाइब करें